Subscribe कीजिए आपके अपने YouTube channel education for CBSE को और बेल आइकन को दबाइए ऐसे ही वीडियोस देखने के लिए। अब प्यारे बच्चों हम लोग बात करते हैं multiple image के बारे में। देखिए यहाँ पे एक सिक्का रखा है, ये है एक मिरर और ये है हमारा दूसरा मिरर, और यहाँ पे इसके कितने इमेज फॉर्म हुए, वन टू थ्री, और ये एक है हमारा फोर, ये वाला ये हमने असली में रखा था, ये सब नकली नकली इमेज है, आई असली है, ठीक। तो यहाँ पर हमारा चार इमेज फॉर्म हुआ। तो आप लोग अब सोच रहे होंगे कि इमेज फॉर्म कैसे होता है इतना ज़्यादा। अच्छा एक और एग्जांपल दूं, जब आप लोग बार्बर की शॉप पे जाते होंगे तो आप देखते होंगे एक शीशा आगे लगा होता है, एक शीशा पीछे, यहाँ पे भी चेहरा, इसके अंदर चेहरा चेहरा चेहरा, फिर इसके अंदर मिरर, इसके अंदर मिरर, इसके अंदर मिरर, बहुत सारे हमारे चेहरे दिखते हैं बार्बर की शॉप पे, नाई के शॉप पे आपने देखा है ना। तो ये कैसे होता है, अब हम लोग इसके बारे में जानेंगे। देखिए इसके लिए आप लोग एक formula याद रखना है, n is equals to three sixty degree upon में थीटा माइनस वन, ठीक, या फिर वन तब रहेगा माइनस वन। अच्छा पहले इतना, पहले इतना, मैं बहुत ज़्यादा हड़बड़ा जाता हूँ ना। अब देखिए यहाँ पे हमारे सामने ये जो formula है ये आपको क्या कर लेना है, याद कर लेना है। इससे क्या होगा, इससे हम लोग ये पता कर सकेंगे कि कितनी इमेज फॉर्म होगी, ठीक। अब जैसे कि मान लीजिए कि मैंने एंगल, एंगल में कितना लूँ, ये जो थीटा है ना इसका मतलब होता है एंगल, इसका मतलब होता है एंगल कि कितने एंगल पे दो मिरर रखे गए हैं। अब, अब नाई का जो सांप होता है उसमें कितने एंगल होता है दो मिरर के बीच में, उसमें तो जीरो होता है। क्यों? क्योंकि एक मिरर इधर होता है, एक मिरर, एक मिरर जस्ट उसके अपोजिट में होता है, तो एंगल तो जीरो हो गया। हाँ एंगल जीरो है। तो चलिए अब हम लोग जीरो रख के देखते हैं। तो मेरा formula क्या था, three sixty by zero minus one. अब मैं जानता हूं कि यदि मैं जीरो से किसी नंबर को मल्टीप्लाई डिवाइड करता हूं तो मुझे मिलता है इनफाइनाइट। इनफाइनाइट मतलब अनगिनत। तो अनगिनत इमेज इसीलिए यहाँ पे फॉर्म होते हैं, कहाँ पे, बार्बर की शॉप पे। अच्छा ये रीजन है, हाँ ये रीजन है एक्चुअल। तो multiple image, अच्छा मान लेते हैं, हम्म, अब मान लेते हैं कि हाँ यहाँ पे चार इमेज फॉर्म हुआ ना। अब हम लोग निकालते हैं कि यहाँ पे एंगल कितना है जब चार इमेज फॉर्म हो रहा है। तो, तो यन, यन की वैल्यू हम लोग रख दी चार is equal to three sixty by angle minus कर दिया वन। अब यहाँ पे हमारा जो थीटा आ जाएगा प्यारे बच्चों वो क्या हो जाएगा, पहले हम लोग इसमें से वन को घटा लेते हैं, तो इसे जब हम लोग, चलिए इसे हम लोग नीचे सॉल्व करते हैं। देखिए जैसे अब हमें बिल्कुल सी मैथ लगानी है तो फोर इज इक्वल्स टू हो जाएगा थ्री सिक्सटी अपॉन में थीटा हो गया, यहाँ माइनस में हो गया थीटा। ये कैसे आया पता चला? देखिए मैंने क्या किया, मैंने ले लिया थीटा का एलसीएम और इसका मल्टीप्लाई कर दिया यहाँ पे, जैसे कि हम लोग करते आ रहे हैं। तो अब आप लोग एट्थ में आ गए हैं, आप लोग ये पता होगा। अब मैं इसे भेज देता हूँ इधर, तो आ जाएगा four theta is equals to three sixty minus theta. यहाँ तक क्लियर है। अब ये माइनस थीटा इसे यहाँ पे लाते हैं। अब ये माइनस है तो इधर आके प्यारे बच्चों क्या हो जाएगा, देखिए हम लोग निकाल रहे हैं, बहुत इंटरेस्टिंग है यार, बहुत मजा आएगा। इसके बाद आप लोग बहुत सारे ऐसे ही कैलकुलेशन करके निकाल सकते हैं कि कहाँ पे कितना इमेज बन रहा है, तो बहुत ही ध्यान से देखते रहिए। अब देखिए अब हमारे पास क्या आया, हमारे पास आया है four theta is equals to three sixty minus theta. अब मैं माइनस से इधर इधर आएगा तो क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा, तो हो जाएगा five theta is equals to three sixty. तो हमारा एंगल क्या आ गया, हमारा एंगल आ गया थ्री सिक्सटी बाई फाइव, जिसकी वैल्यू होती है सेवेंटी टू। यानी कि एंगल कितना आ गया प्यारे बच्चों, एंगल आ गया सेवेंटी टू डिग्री। यानी कि यहाँ पे एंगल कितना है, यहाँ पे एंगल सेवेंटी टू डिग्री है। तो इस तरह से आप लोग इसे निकाल सकते हैं। यहाँ तक क्लियर है। अब हम लोग बात करते हैं डिस्पर्जन के बारे में। देखिए जब हम लोग लाइट को प्यारे बच्चों प्रिज्म से पास कराते हैं तो वो सेवन बीम में, सेवन बीम ऑफ लाइट में डिवाइड हो जाती है और उसी को हम लोग कहते हैं डिस्पर्जन। मान लीजिए कोई एक प्रिज्म है, यहाँ से मैंने लाइट को पास कराया है, तो ये लाइट जो होती है ये सात बीम ऑफ लाइट में डिवाइड हो जाती है, जिसे आप लोग हायर क्लासेस में पढ़ेंगे, जिसमें से होता है विबगयोर, इसका शॉर्ट formula होता है V I B G Y O R, ठीक। तो violet, indigo, blue, green, yellow, orange और रेड कलर इसमें फॉर्म होता है, ठीक। तो ये आप लोगों की क्लास का है, पर आप लोगों के सिलेबस का ये नहीं है, ठीक। समझ में आया? का, काफ़ी बुक में दिया है इसलिए मैंने भी बता दिया, पर आप लोगों के बुक के हिसाब से ये आप लोगों के सिलेबस का नहीं है, यानी एनसीईआरटी के हिसाब से, ठीक। अब हम लोग यहाँ पे देखते हैं डिस्पर्जन मैंने आपको बता दिया। अब बात करते हैं आई के बारे में। देखिए जो ह्यूमन की आई होती है उसका स्ट्रक्चर यहाँ पे आप लोगों को दिया गया है। जैसे कि ये होती है सिलरी मसल, ये क्या करती है, ये लेंस को कंट्रोल करती है। ये होती है हमारी आइरिस, ये हमें देखने में मदद करती है। और ये है हमारा लेंस, ये है हमारा कॉर्निया, ये वाला पार्ट, ये वाला। और ये हो गया हमारी ऑप्टिक नर्व, जहाँ से मैसेज जाता है हमारे ब्रेन को कि हमें ये इमेज मिली है। और ये हो गया हमारा retina, यहीं पे इमेज फॉर्म होती है, ठीक। और डिटेल में आप लोग इसके बारे में हायर क्लासेस में जानेंगे, ठीक है ना। वैसे तो ये पूरा चैप्टर ही आपको टेंथ में भी देखने को मिल जाएगा, ठीक। तो वैसे इस समय के हिसाब से आप लोगों के सिलेबस में जो blind spot होता है वो क्या होता है मैं बता देता हूँ।
ये देखिए शॉर्ट एक्सपेरिमेंट है, ठीक। अब आप लोग एक बार अपनी बाईं आँख को क्लोज कीजिए और इसे देखिए, फिर दाईं आँख को क्लोज कीजिए और इसे देखिए। देखिए एक हमेशा डिसअपीयर हो जाएगा, मतलब जब मैं इसे देखूंगा तो ये मुझे नहीं दिखेगा, जब मैं इसे देखूंगा तो ये मुझे नहीं दिखेगा किसी एक पॉइंट पे, ठीक। तो इस एक्टिविटी करिए, तो जिस पॉइंट पे ये आपको नहीं दिख रहा है उसी पॉइंट को हम लोग कहते हैं blind spot. तो blind spot क्या करते हैं, तो इस एक्टिविटी को आप लोग एक बार अपने ज़रूर कीजिएगा। देखिए पढ़ लीजिए इस एक्टिविटी को, स्क्रीनशॉट ले लीजिए। तो मुझे उम्मीद है आप लोगों को समझ में आ गया होगा। बस आज के इस वीडियो में इतना ही। थैंक यू, जय हिंद, जय भारत। मिलते हैं अगले वीडियो में। इससे पहले यदि आपने हमारे चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिएगा।